हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम सब भक्तों का स्वागत है आज का srimad_bhagavatam के चर्चा में। तो आज हम srimad_bhagavatam तीसरा स्कंद बाईसवां अध्याय में 21 नंबर श्लोक से लेके 27 नंबर श्लोक 21 टू 27 चर्चा करेंगे, जिसमें कर्दम मुनि का विवाह Devahuti के साथ होता है। उससे पहले मंगलाचरण करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरून् श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितां तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमावों विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषः शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनामिने गौरत्विषे नमः। हे कृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त राधाकान्त नमोऽस्तुते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। नीलाचलनिवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्रसुभद्राभ्यां जगन्नाथाय ते नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। सो हम शुरू करेंगे एक <coughs> इक्कीस नंबर श्लोक से। मैत्रेय उवाच सउग्रधन्वन् यदेव भावशे आशीच्च तूष्णीम् अरविन्दनाभं दीयोपगृह्णं स्मितशोभितेन मुखेन चेतो लुलुभे देवहूत्याः। सो मैत्रेय मुनि कह रहे हैं यहाँ पे, हे विदुर, कर्दम मुनि ये वाक्यों को बोलने के बाद चुप हो गए। उसके बाद में वो अपने विष्णु के ऊपर ध्यान करते हुए जो जिनके नाभि से पद्म फूल निकलता है, और वो साइलेंट तो हो गए, मौन में कृष्ण भगवान विष्णु को ध्यान करते हुए वो एक हंस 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 रहे, मतलब स्माइल, एक्चुअली हंसना नहीं, मतलब स्माइल, साइलेंटली स्माइल्ड। और उनका चेहरा जो है Devahuti Kardama Muni के चेहरा को देख के वो आकर्षित हो गई, मुग्ध हो गई, और वो Kardama Muni के ऊपर ध्यान कर रही थी। तो इस तरह से ये जो है विवाह का प्रस्ताव स्वीकार करने के बाद यहाँ पे देखते हैं कि Kardama Muni तुरंत भगवान के ध्यान में लग गए, क्योंकि ये एक खासियत है यहाँ पे Kardama Muni का, और ये है कृष्ण भावनामृत का विधि। बताते हैं कि यहाँ पे शुद्ध भक्त इतने भगवान के चिंतन में मग्न हैं और उनका दूसरा तो कार्य है ही नहीं। लगता है कि अलग-अलग बहुत सारे कार्य कर रहे भक्त, मगर उनका जो मेन चीज़ है वो है भगवान को स्मरण करना। और ऐसे जो कृष्णा भावनामृत जो व्यक्ति रहता है उनका जो हास्य इतना आकर्षणीय रहता है कि वो सब बहुत सारे लोगों को आकर्षित कर देता है, और वो सब उनके अनुयायी या उनके शिष्य उनके सब बन जाते हैं। तो यहाँ पे Kardama Muni के ये हास्य मुख को देख के Devahuti बहुत आकर्षित हो गई। सोनुज्ञात्वा व्यवसितं महिष्या दुहितुः स्फुतं तस्मै गुणगणाध्याय ददौ तुल्यां प्रहर्षतः। फिर बता रहे हैं यहाँ पे कि यहाँ पे जो स्वयंभू मनु है अपनी रानी शतरूपा का इच्छा को जानते हुए और अपनी पुत्री Devahuti का इच्छा जानते हुए अच्छी तरह से Devahuti को Kardama Muni को विवाह में उनका हाथ उनको दे दिया, जो कि Kardama Muni उनके समान जैसे अच्छे गुण संपन्न व्यक्ति थे, योग्य व्यक्ति थे। शतरूपा महाराज्ञी पारिबर्हान महाधनां दंपत्यो पर्यधात् प्रीत्या भूषावासः परिच्छदान। <coughs> शतरूपा बहुत ही प्रेम से बहुत सारे आभूषण जो है ये विवाह का संस्कार के समय में जो बहुत सारे जो आभूषण हैं ये बहुत ही आवश्यक है, जो एक अपने पुत्री को, ये जो माता है शतरूपा, जो राजा का पत्नी है, रानी है, तो रानी शतरूपा जो है उनको बहुत अमूल्यवान वज्र हो, ये आभूषण हो और वस्त्र हो और घर में जो जो भी सामान लगता है सब कुछ दहेज के रूप में जो है आ, अपने पुत्री के साथ में जो है ये विवाह में दे दिया है Kardama Muni को। मतलब Kardama Muni और पुत्री को ये सब कुछ उन्होंने प्रोवाइड किया दहेज रूप में। इसको बोलता है पारिबरहान। ये चीज़ एक मुख्य चीज़ है यहाँ पे प्रभुपाद जी बोलते हैं पारिबरहान महादनन, मतलब कि ये जो है, ये जो है इसको डाउरी, डाउरी को हम हिंदी में क्या बोलते हैं अभी भूल गया हूँ, अभी बोल रहे थे दहेज ना। <coughs> तो इस तरह से माता पिता अपने पुत्री के लिए जो है अच्छा दहेज देते हैं उनका शक्ति अनुसार। और यहाँ पे जो लिख रहे हैं कि जो जो क्या क्या दिया है यहाँ पे, जो आभूषण, वस्त्र इत्यादि बहुत सारे जो भी उनके घर में लगते हैं सामान, परिच्छदान, ये सब दिया हुआ है क्लियरली। वासा मतलब उनके वस्त्र दिए हैं, और भूषा मतलब आभूषण दिए हैं, और परिच्छदान मतलब बहुत सारे घर के लिए जो सामग्री चाहिए वो दे दिए हैं। तो यहाँ पे जो है इस तरह से ये जो दहेज है ये ये कुछ इलीगल नहीं है, मतलब कानून के विरुद्ध नहीं है या शास्त्रों के विरुद्ध नहीं है। <coughs> जैसे कि कुछ लोग कहते हैं ये जो दहेज है, डाउरी जो है, ये तो हमारे शास्त्र में नहीं है, वैदिक संस्कृति में नहीं है, ऐसे कुछ लोग कहते हैं और उसको सिद्ध करने के लिए भी प्रयास करते हैं। मगर ये जो दहेज जो होता है वो जो पिता होता है उनके पुत्री के विवाह में उनको भेंट, एक गिफ्ट के रूप में वो प्रेम से अपना जो प्रेम व्यक्त करते हुए अपने पुत्री को ये देते हैं और ज़रूर देते हैं। और ऐसा बहुत कुछ कुछ परिस्थितियाँ होते हैं जहाँ पे पिता के पास कोई धन नहीं है, उनके पास बहुत ही वो गरीब है और कुछ दे नहीं पाते, तो शास्त्र कहते हैं कि वो कम से कम एक फल और एक फूल तो दे सकते हैं अपने दामाद को और खुश रख सकते हैं, खुश कर सकते हैं उनको इस तरह से। तो यहाँ पे बोल रहे कम से कम उनको एक फल और फूल तो दे ही सकते हैं, इतना तो देना चाहिए अगर उनको कुछ आर्थिक रूप से उनका बहुत परिस्थिति खराब है तो। तो बेसिकली यहाँ पे जो उनके शक्ति सामर्थ्य अनुसार वो अपने पुत्री के प्रति व्यामोह जो या प्रेम है उसको व्यक्त करते हुए, प्रदर्शन करते हुए उनके सुरक्षा के लिए हो, उनका ज़रूरत के लिए हो, जो है वो दहेज के रूप में बहुत सारे चीज़ों को जो पिता देते हैं पुत्री के विवाह में। तो ये जो है ये वैदिक संस्कृति या वैदिक शासन या काल से शास्त्र के अनुसार सब कुछ हो रहा है, आ रहा है और इसका शास्त्र में उल्लेख किया हुआ है। ये शास्त्र विरुद्ध नहीं है, जैसे कि कुछ लोग कहते हैं। और हम देखें रामायण में भी देख सकते हैं, रामायण में भी जब दशरथ महाराज भी जब सॉरी जनक महाराज भी जब सीता देवी को दहेज में देते हैं या उनके साथ बहुत सारे चीज़ देते हैं। आप बहुत सारे लीलाओं को देख सकते हैं जहाँ पे हम देखते हैं कि जो पिता है उनके पुत्री का विवाह में, राजा है जो अपनी राजकन्या के विवाह में, तो बहुत सारे दहेज में अपने इच्छा से प्रेम से व्यक्त करते हुए देते हैं। प्रत्तां दुहितरं सम्राट सदृक्षाय गतव्यतः उपगुह्य च बाहुभ्याम औत्कंठ्योन्मथिताशयः। तो अभी इनका जो बहुत महत्वपूर्ण दायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी जो था स्वयंभू मनु का, कि अपने पुत्री को एक योग्य व्यक्ति के साथ विवाह करवाना, वो कर दिए। उसके बाद में उनका मन अभी एक शांत हुआ है, क्योंकि अभी तक सॉरी वो तो मन यहाँ पे जो है, हाँ सॉरी अभी ये जो विवाह में दे दिए <coughs> तो अभी उनका जो है, अभी उनका पुत्री से उनका जो है दूर हो जाएगा अपनी पुत्री, तो उससे उनका मन विचलित हो गया, सॉरी तो विचलित होके वो उनका पुत्री अभी उनके से, उनसे दूर हो जाएगी, उस विच, उस मन से, दुखी मन से अभी जो है उनका पुत्री को आलिंगन कर रहे हैं उनके हाथों से और अपना प्रेम व्यक्त कर रहे हैं अपने पुत्री के ऊपर। तो ये जो है प्रभुपाद जी यहाँ पे लिखते हैं कि अपने पिता को, हर पिता को एक ये चिंता रहता है कि उनका पुत्री का एक बड़ा होने के बाद में एक योग्य व्यक्ति के साथ विवाह हो। और जब यह विवाह करते हैं माता पिता अपने पुत्री का या अपने संतानों का, पुत्र का हो पुत्री का हो, जब उनका विवाह हो जाते हैं तो उनका जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो दायित्व है वो पूर्ण होता है। जैसे उनका पिता का हो माता का हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी पूर्ण होता है। अशक्नुवंस्तद्विरहं मुञ्चन् बाष्पकलां मुहुः आसिञ्चत् अम्बवत्सेति नेत्रोदैर्दुहितुः शिखाः। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे बताया जा रहा है ये जो स्वयंभू मनु वो विरह को सहन नहीं कर पा रहे थे, तो उनके आंखों से आंसू आ रहे थे, आंसू गिर रहे थे, बार बार उनके आंखों से आंसू निरंतर आ रहे थे। और उनका जो सर है, उनके पुत्री का सर जो है, उनके आंसुओं से वो पूरा आंसू से उनका पूरा गीला कर दिया, उनका जो सर है, सर में पूरा आंसू गिर गए पुत्री का। और उनको आ, उनके पुत्री को वो आलिंगन करके वो रो रहे और वो विरह में, और वो कह रहे हैं कि आशिंचाद अम्बा वत्सेति, अम्बा बोल रहे, वत्सेति बोल रहे, मतलब मेरी माँ, अम्बा मतलब माँ बोल रहे, और वत्सेति मतलब मेरे वत्स, मेरे प्रिय वत्स। सो यहाँ पे प्रभुपाद जी लिख रहे हैं कि इस तरह से जो है कभी-कभी जो पिता है अपने पुत्री को इस तरह से प्रेम पूर्वक उनको माँ बुलाएंगे, नहीं माँ बुलाएंगे, नहीं तो उनको बुलाएंगे ऐसे प्रेम पूर्वक भी पुत्री के रूप में भी बुलाएंगे। तो ये जो है आ, <clears throat> क्यों इतना रो रहे हैं पिताजी, ये तो सब लोग जानते ही हैं। <coughs> फिर भी यहाँ पे जो लिखा है हम बताएंगे, क्योंकि अभी पुत्री का विवाह हो जाएगा और वो अभी अपने पति के घर में चले जाएंगे। तो अभी वो उनके घर से दूसरे के घर में जा रहे हैं और उनके घर में रहने वाले, इनके घर में भी रहने वाले नहीं है। पुत्री अपने घर से दूसरे पति के घर में जाएगी और वो घर घर वाली हो जाएगी, तो और उनका संपत्ति हो जाएगा, वो घर का वो व्यक्ति हो जाएंगे। तो इसलिए अभी वो जो है वो विरह को सहन ना हो पाए, इसलिए वो रो रहे हैं। मगर ये एक इम्पॉर्टेंट दायित्व है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो यहाँ पे निभा रहे हैं स्वयंभू मनु, क्योंकि मनु संहिता में ही कहा गया है कि जो स्त्री है उनको ऐसे आरक्षण बिना रक्षा के ऐसे ही छोड़ना नहीं चाहिए। क्योंकि अभी देखिए पिता जो है, अब पिता <coughs> अभी तक बचपन से अपनी पुत्री का पालन पोषण करके बड़ा किया है, अभी उनको भी विवाह होना है किसी के साथ में, क्योंकि उनको भी अपना जीवन में विवाह होना है, फिर नेक्स्ट आश्रम जो है विवाह तो होता है, उसके बाद आगे बढ़ना है जीवन में, तो दूसरे के साथ विवाह करना ही है। और एक चीज़ क्या है, उनको रक्षा भी प्रदान करना है। स्त्री को रक्षा प्रदान करने का हमारे वैदिक शास्त्रों में कितना महत्व दिया है। देखिए, स्त्री प्रोटेक्शन फॉर वुमेन, स्त्री को रक्षा देने के लिए। हाँ, और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि क्योंकि अभी वो आ, हर समय हमारे ये सिस्टम जो है वैदिक सिस्टम में स्त्री का रक्षा हो, हर समय स्त्री का रक्षा होने के लिए ये सिस्टम है कि हर समय वो किसी के रक्षण में रहे। एक पहले पिता के रक्षण में बचपन से जब बड़ा होती है, विवाह होने तक, विवाह होने के बाद अपना पति के संरक्षण में रहती है, पति उनका रक्षा करते हैं। और उसके बाद में जो है पति जब बड़े हो, मतलब बूढ़े हो जाते हैं या उनके पुत्र बड़े हो जाते हैं, उसके बाद पति अगर वो वानप्रस्थ संन्यास ले लिया या मृत्यु भी हो गया, जो भी हो, उसके बाद में जो है उनके पुत्र जो है उनका रक्षा करते हैं। इस तरह से वैदिक जो सभ्यता है, संस्कृति है, इसमें जो है हर समय में एक नारी का, एक स्त्री का रक्षा हो, इसका ख्याल रखा गया है। उसके लिए पूरा सिस्टम बनाया और इसलिए बताया गया कि एक स्त्री को कभी भी वो उनको आरक्षण से छोड़ना नहीं चाहिए, मतलब अकेले उनको छोड़ना नहीं चाहिए। तो बहुत लोग इसको गलत तरीके से आ, समझते, वो सोचते ये क्या है, हर समय उनको क्या बंदी है क्या, उनको क्या दास बन के रहना है, बंदी बन के रहना है क्या, उनका पिता का या उनका हस्बैंड का, उनका या पति का। कुछ लोग ऐसे भी आर्ग्यू करते हैं क्यों ऐसे फ्रीडम नहीं है, कोई भी स्त्री को किसी से भी जाके घूम सकती है, किसी से भी मिल सकती है, ये फ्रीडम चाहिए, स्वतंत्र चाहिए, कोई भी लड़के साथ लड़के के साथ कहीं भी अकेले में, रात में भी, अंधेरे में, कहीं भी किसी के साथ किधर भी घूम सके, ऐसा फ्रीडम देना चाहिए, ऐसा बोलते हैं। मगर ऐसा हो के अभी ऐसे स्वतंत्र होना चाहते, मतलब रक्ष, फिर उसके बाद में वही लोग लड़ाई करते रहते, स्त्री को संरक्षण नहीं मिल रहा है, स्त्री को संरक्षण नहीं मिल रहा है, हमको स्त्री को संरक्षण करने के लिए कुछ आपको सिस्टम बनाना चाहिए, सरकार को कुछ आयोजन करना चाहिए, आ, आ, उनको इतना इतना लोग उनका आ, बहुत जगह पे उनका शोषण हो रहा है, बलात्कार हो रहा है, आ, इतने सारे प्रॉब्लम्स है, स्त्री का संरक्षण नहीं हो रहा है, हर जगह पे लोग हल्ला गुल्ला कर रहे हैं। तो वैदिक वैदिक सभ्यता संस्कृति में तो एक विधि विधान दिया हुआ है, स्त्री को संरक्षण कैसे मिल सकता है, उनका पूरा जीवन भर, जीवन का हर समय में उनका पिता नहीं तो पति नहीं तो पुत्र, कोई ना कोई एक उनका संरक्षण कर सके। मगर ये जो है इसको गलत तरीके से लोग समझते, तो फिर वो सोचते, आ, हमारे शास्त्र में कहते हैं कि मनु संहिता में कह रहे हैं कि एक स्त्री को कभी भी स्वतंत्र नहीं देना चाहिए, यह क्या है, हाँ स्वतंत्र होना चाहिए स्त्री को, कहीं भी कहीं भी घूमते रहना चाहिए अकेले। तो ये तो फिर आपको इसलिए जो समाज में इतने सारे समस्या हो रहा है वो होगा। तो इसलिए यहाँ पे जो है आ, इस Devahuti के इस जीवन के चरित्र में ये सब देख सकते हैं कि अभी बचपन से लेके बड़ा हुआ Devahuti को आ, यहाँ पे उनका पिता स्वयंभू मनु ने रक्षा किया। उसके बाद में अभी उनका पति जो है Kardama Muni रक्षा करेंगे। उसके बाद में Kardama Muni संन्यास लेने के बाद में पश्चात उनके पुत्र कपिल मुनि, कपिल देव, वो भी उनको रक्षा करेंगे, प्रदान करेंगे। तो हम आ, सम, उनके संरक्षण में रहेंगे। तो ये सब चीज़ों, ये सब स्टेज एक उदाहरण हम बोले ना, एक आदर्श सब कुछ हम देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पे। तो Devahuti के जीवन में भी हम देख सकते हैं सब घटनाएं, कैसे सारा जीवन में उन्होंने पति, फिर बाद में पित, पहले पिता, बाद में पति, उसके बाद पुत्र को संरक्षण में थी। तो तो ये चीज़ यहाँ पे बताया गया है। नेक्स्ट दो श्लोक एक साथ में उसको देख के आज का विषय शेष करेंगे। आमंत्र्यतं मुनिवरम अनुज्ञातः सहानुगः प्रतस्ते रथमारुह्य सभार्यः स्वपुरं नृपः उभयो ऋषिकुल्यायाः सरस्वत्या सुरोदशः ऋषीणामुपशान्तानां पश्यन्नाश्रम संपदः। तो यहाँ पे बता रहे कि अभी विवाह हो गया है कर्दम मुनि और Devahuti का। इसके बाद में स्वयंभू मनु कर्दम मुनि का जो है परमिशन लेके वहाँ से अभी आ, निकल रहे हैं जाने का, और फिर अपने रथ पे चढ़ गए अपने पत्नी शतरूपा के साथ, और अपने राजधानी के और अपने जितने भी लोग आए उनके साथ उनके साथ वो जो अपने राजधानी की ओर जा रहे हैं। <coughs> और वो बता रहे हैं यहाँ पे कि जब उनके राजधानी की ओर जा रहे थे, प्रस्ताव कर रहे थे स्वयंभू मनु, तो वो रास्ते में देखे कि बहुत सारे सुंदर सुंदर साधु मुनियों का आश्रम है सरस्वती के नदी के तट के पर तट पर सरस्वती के नदी के तट पर बहुत सारे ऋषि मुनियों का आश्रम, और देख के बहुत अच्छा अद्भुत दृश्य उनको लगा, क्योंकि ये जो साधु मुनि संत है वो नदी के किनारे तट पे वो लोग निवास करते हैं। तो इसको बोलते हैं ऋषिकुलास। हमारे भारत में भी पहले से बहुत सालों से पहले से भी ये ऋषिकुला रहते थे। मतलब कि ये जो सिटी तो है जो बहुत सारा अभी आजकल जो सिटी बनाते हैं बहुत बड़े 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 बिल्डिंग से सिटी बनाते हैं बहुत मेहनत से। पहले जो होता था ऋषिकुला रहते थे, उससे वो वो आजकल सिटी के बिल्डिंग को लोग सोचते बहुत अच्छा है, मगर उस समय अभी यहाँ पे जो वर्णना कर रहे हैं तो ऋषिकुल भी रहते थे, जो ऋषि लोग रहते थे। कहाँ पे रहते थे ये सब? नदी के तट के पास। क्यों? नदी का अच्छे जो आध्यात्मिक प्रगति के लिए ये बहुत लाभदायक है। तो गंगा यमुना के नदी के तट के ऊपर आज भी आप देख सकते हैं पवित्र स्थलों में, तीर्थ स्थलों में बहुत सारे साधु संत निवास करते हैं। तो राजा भी देख रहे थे कि और बहुत संतुष्ट हुआ उनको कि इतने सारे ऋषि मुनि साधु संत इतने सारे बहुत आध्यात्मिक जो है प्रैक्टिस कर रहे हैं सब लोग। और उनका जो यहाँ पे बताया गया कि बहुत सुंदर ये थे, सी कुटिया है, कुटीर है, फिर भी वो बहुत सुंदर है दृश्य देखने के लिए। पश्यन आश्रम संपद, ये भी एक सौंदर्य संपद है। सो <coughs> पहले जो साधु संत ऐसे बड़े बड़े बिल्डिंग कुछ नहीं है, स्काई स्क्रैपर बिल्डिंग में नहीं रहते थे, कुटीर में रहते थे, मगर फिर भी बहुत सुंदर, उसको जिनको देख के स्वयंभू मनु को बहुत आनंद हुआ।
तो अभी स्वयंभू मनु अपने राजधानी में जाएंगे बरिष्मती, तो वहाँ पे क्या होता है, क्या करते हो, वो बहुत ही आसक्तिजनक है, वो हम कल देखेंगे। आज के लिए यहीं पे विराम देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज srimad_bhagavatam की जय, समवेत गौर भक्त वृंद की जय, निताई गौर सीतानाथ प्रेमानंदे हरि हरि बोल।